जय हिंद स्टूडेंट्स, आप सभी का बहुत बहुत वेलकम है आपके अपने YouTube channel Sonu sir classes में। स्टूडेंट्स, अभी फ़िलहाल आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि आपका जो डैशबोर्ड है वो यहाँ पर ओपन है कुछ इस टाइप से। अगर आप jeecup की ऑफिशियल साइट जो कि है jeecup dot admissions dot N I C dot in, इस पे जा कर के अगर आप अपने लॉगिन आईडी पे जाएंगे तो लॉगिन आईडी में आपको एक ऑप्शन यहाँ पर दिख रहा होगा जो कि है आपका manage choice filling and locking, ठीक है। इस पर अगर आप क्लिक करने के बाद यहाँ पर इसको ओपन करने का ट्राई करेंगे, यानी चॉइस फिलिंग को ट्राई करेंगे, तो देखिए यहाँ पर एक चीज़ आपको लिख करके एक मैसेज आ रहा है, ठीक है, इंपॉर्टेंट मैसेज लिखा हुआ है, dear candidate, as you have downloaded your admit card and also filled at least one choice successfully, new choice filling modification facility will be available from 7 August 2023 and onwards, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर इस मैसेज के अकॉर्डिंग आप सभी का जो रीफिलिंग है, यानी दोबारा से जो आपकी चॉइस फिलिंग होगी वो आपकी 7 अगस्त से यहाँ पर आप एबल हो जाएंगे अपनी दोबारा से चॉइस फिलिंग करने के लिए। लेकिन स्टूडेंट्स ये गलती मत करना, ये चॉइस फिलिंग दोबारा मत करना अभी, क्योंकि जो आपकी चॉइस फिलिंग दोबारा होगी वो दोबारा उसके बाद आप करेक्ट नहीं कर पाओगे, उसमें कोई और कॉलेज ऐड नहीं कर पाओगे, रिमूव नहीं कर पाओगे। तो सर दिक्कत क्या होने वाली है अगर बाय the way add भी कर दे तो, तो दिक्कत ये होने वाली है स्टूडेंट्स कि अगर आपने नंबर ऑफ ट्रेड और नंबर ऑफ इंस्टीट्यूट्स कम सिलेक्ट किए तो 3 राउंड तक की काउंसलिंग में आप उसमें कोई परिवर्तन नहीं कर सकते, कोई चेंज नहीं कर सकते और सेम चॉइसेस के साथ आपको तीनों राउंड की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करा, करना होगा और इसमें आप कोई भी परिवर्तन नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो डायरेक्ट आपको फोर्थ राउंड में मौका मिलेगा चेंज करने का। तो मान के चलो आपकी 3 जो मेन राउंड, जो मुख्य राउंड काउंसलिंग होगी, मेन तो आपका 3 राउंड की काउंसलिंग है, इसके अलावा आपकी जो है 4 से 11 12 जितनी आपकी jeecup की इच्छा होगी, जब तक उनकी सीटें खाली होंगी उतनी राउंड तक यहाँ पे काउंसलिंग्स जो है कर चलती रहेंगी। लेकिन इसमें मुख्य जो है आपकी थर्ड राउंड तक की काउंसलिंग होने वाली है। तो इसमें आपको कब यहाँ पे चॉइस फिलिंग करनी है ये मैं आपको यहाँ पर jeecup के नोटिफिकेशन में ही दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए आइए सबसे पहले मैं दिखा दूँ कि कब से, देखो एक तो स्टार्टिंग डेट आपको पता चल गया कि 7 अगस्त से ये आपको यहाँ पे चॉइस फिलिंग दोबारा से रिफिल करने का मौका देने वाले हैं, ठीक है। तो अब लास्ट डेट क्या दे रहे हैं वो भी हम लोग देख लेते हैं सबसे पहले। तो यहाँ पर आपको मैं आपको दिखा दूं, यहाँ पे आपका जो होम पेज पे आप जब आओगे ऑफिशियल वेबसाइट के, जो कि jeecup dot admission dot N I C dot in है, यहाँ पे नीचे आपको लिखा हुआ मिल रहा है कि अभ्यर्थी एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के पश्चात भी पॉलिटेक्निक एवं ब्रांच के चयन में बदलाव, पुराने चॉइस को डिलीट एवं नए चॉइस को जोड़ सकते हैं। 20 अगस्त 2023 तक कर सकते हैं। तो इनके अकॉर्डिंग 7 अगस्त से लेकर के यहाँ पर आप 20 अगस्त तक अपनी चॉइस में चेंजेस कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका स्टार्टिंग डेट हो गया, ये आपका लास्ट डेट हो गया चेंज करने का। लेकिन मैं आपको दिखा रहा हूं कि ये अपने ही एक शब्दों में, एक अपने नोटिफिकेशन में ये भी कह रहे हैं कि आपको चॉइस फिलिंग दोबारा जो है तभी मिलेगी जब आपका रिजल्ट आ जाएगा, जो कि मैं बार बार कह रहा हूं कि रिजल्ट आने के बाद ही आपको अपनी चॉइस फिलिंग करनी है। तो आइए वो भी मैं आपको दिखा दूं। तो स्टूडेंट्स देखिएगा, ये इन्फॉर्मेशन बुलेटिन है आपके jeecup के 2023 का, जिसमें देखिएगा एक पॉइंट आपका दिया हुआ है। इसमें बोला जा रहा है कि काउंसलिंग हेतु परीक्षा परिणाम घोषित होने के उपरांत चयनित अभ्यर्थी को के द्वारा ऑनलाइन काउंसलिंग में प्रतिभाग किया जाएगा, ठीक है। अभ्यर्थियों द्वारा दिए गए संस्थान एवं पाठ्यक्रम के विकल्प को वरीयता क्रम व आरक्षण के अनुरूप आवंटित करते हुए, यानी कि अलॉट करते हुए, किसके आधार पे, आपके आरक्षण यानी रिजर्वेशन के आधार पे और आपके वरीयता क्रम के आधार पे, यानी आपके मेरिट लिस्ट के आधार पर अरे अभ्यर्थी को उनके लॉगिन पर अपबंधित यानी प्रोविजनल अलॉटमेंट लेटर आवंटन पत्र उपलब्ध कराया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जब रिजल्ट यहाँ पर अनाउंस हो जाएगा उसके बाद यहाँ पर आप काउंसलिंग करें तो सबसे ज़्यादा बेस्ट है, ठीक है। और यहाँ पर जो भी आपने चॉइस फिलिंग करी है उनको वरीयता क्रम मेरिट लिस्ट के आधार पर और आपके रिजर्वेशन के आधार पर यहाँ पर अलॉट किया जाएगा। और ये इसका जो रेफरेंस लिया जाएगा वो ओ आर सी आर दो हज़ार जो है बाईस को लिया जाएगा, है ना। Opening rank and closing closing rank 2022 जो है उसको रेफरेंस लिया जाएगा, उसके आधार पर यहाँ पर सीट आवंटन किया जाएगा। यानी कि जिस मान लो जैसे गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक लखनऊ है, अगर पिछले साल में 10 रैंक वाले को पहले एडमिशन मिला था और अंतिम रैंक वाले को 575 रैंक वाले को यहाँ पे एडमिशन दिया गया था, तो यहाँ सबसे पहले ट्राई किया जाएगा कि 10 से 575 रैंक तक के बच्चों को ही यहाँ पर जीपीएल के मान लो कोई एक ही ब्रांच की हम बात करते हैं सिविल इंजीनियरिंग में एडमिशन दिया जाए, है ना। 575 रैंक तक अगर सीट फुल नहीं होती है तो इसको थोड़ा सा और इंक्रीज किया जाएगा, लेकिन ये बहुत कम होता है, है ना। बाकी ज़्यादातर आपके प्रीवियस ORCR के अकॉर्डिंग ही यहाँ पे अलॉटमेंट होता है, है ना। तो ये आपको ध्यान रखना है। अब बच्चों का क्वेरी ये भी है कि बहुत सारे बच्चों का कि सर हमारे फॉर्म में बहुत सारे करेक्शंस हैं, जैसे हमारा कैटेगरी गड़बड़ हो गया, कैटेगरी हमने गलत फिल कर दी है, ठीक है, तो उसके लिए क्या समाधान है, क्या हम कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिएगा एक पॉइंट आपको दिया गया है आपके ऑनलाइन काउंसलिंग के टाइम करेक्शन के संबंध में। यहाँ बताया जा रहा है ऑनलाइन काउंसलिंग हेतु अरे अभ्यर्थी को पोर्टल पर पूर्व में दिए गए विकल्पों को संशोधित यानी करेक्ट करने की सुविधा, प्रवेश पत्र डाउनलोड करने की तिथि से काउंसलिंग प्रारंभ होने की तिथि के पाँच दिन पूर्व तक प्रदान की जाएगी। काउंसलिंग हेतु विकल्प देते समय जब आप यहाँ पे दोबारा रीफिलिंग करेंगे चॉइस की, उस समय अपना वर्ग, उपवर्ग, लिंग यानी कि आपका जेंडर एवं राज्य संबंधित अर्हता जो है यहाँ पे आप परिवर्तित कर सकेंगे। यानी कि इन चीज़ों में, यानी कि अगर आपकी कैटेगरी जैसे आपने गलती से ईडब्ल्यूएस भर दिया है, आपको जनरल भरना है तो आप कर सकोगे। अगर आपने ओबीसी भर दिया है, आप जनरल भरना चाहते हो, आप कर सकते हो, ठीक है। अगर आपने एससी एसटी भर दिया है, आपको जनरल करना है, आप कर सकते हो, ठीक है। तो ये आपको सुविधा यहाँ पे मिलेगी। या फिर आपने कभी जनरल भरा था, आप ईडब्ल्यूएस करना चाहते हो तो आप ईडब्ल्यूएस कर पाओगे। तो ये सुविधा आपको अपनी काउंसलिंग रजिस्ट्रेशन के टाइम पे जो है करने का मौका मिलेगा, है ना। तो ये आपका जो है प्रोसेस होने वाला है जिसमें आपको करेक्शन करने का मौका दिया जाएगा। आपका कैटेगरी, जेंडर एंड आपके राज्य की जो अर्हता है, है ना, जो स्टेट एलिजिबिलिटी है। जैसे आपने मान लो बिहार गलती से भर दिया या अदर देन उत्तर प्रदेश, दो ऑप्शन होता है, एक यूपी का होता है, एक अदर देन जो है यहाँ पे यूपी का होता है, है ना। तो अगर अदर देन यूपी आपने भरा है तो यूपी कर पाओगे, और यूपी अगर भरा हुआ है गलती से, यूपी के बाहर के हैं आप, तो अदर देन यूपी कर पाएंगे, है ना। तो ये करेक्शन आप अपनी काउंसलिंग स्टार्ट होने के टाइम पे कर पाएंगे, ये सुविधा आपको यहाँ पे दी जा रही है। तो ये करेक्शन आप कर सकेंगे। साथ में यहाँ ध्यान दीजिएगा कि आपके मेरिट लिस्ट के आधार पे एंड ORCR के बेसिस पे ही आपको यहाँ पर कॉलेज मिलने वाला है, ठीक है। कॉलेज अलॉट होने के बाद आपको दो ऑप्शन दिया जाएगा, एक फ्रिज का होगा, एक फ्लोट का होगा। जो बच्चे फ्रिज का ऑप्शन चूज करेंगे वो उसी कॉलेज के साथ अपना एडमिशन कंप्लीट करेंगे, एडमिशन प्रोसेस। और जो बच्चा फ्लोट चूज करेगा वो जो सीट उसको अलॉट हुई है वो रिजर्व रहेगी एंड आगे की राउंड की काउंसलिंग में वो पार्टिसिपेट कर पाएगा। जो फ्लोट करेंगे उन बच्चों को कुछ फीस यहाँ पे डिपॉजिट करनी पड़ेगी, ठीक है। और जो फ्रीज करेंगे उनको तीन हज़ार दो सौ पचास रुपये पूरी फीस जो है डिपॉजिट करके यहाँ अपनी सीट रिजर्व करनी पड़ेगी। स्टूडेंट्स देखिएगा यहाँ पर आपके फ्रीज फ्लोट होने के बाद जो आपका अगला प्रोसेस होता है उसमें आपका Document Verification एक बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर एक स्टेप है, एक कह सकते हो आपका चरण है या ऑब्स्टेकल है आपकी एडमिशन में। और यहाँ पे देखिएगा आपका इस बार एक महत्वपूर्ण जो है स्टेप लिया गया है। आपका यहाँ पर देखिएगा बोला जा रहा है कि अभ्यर्थियों के अभिलेखों यानी डॉक्यूमेंट्स का जो वेरिफिकेशन होना है वो अभ्यर्थियों के आधार कार्ड प्रमाणन यानी कि आपके आधार कार्ड ऑथेंटिकेशन के अनुसार निकटतम जिले के राजकीय पॉलिटेक्निक संस्थाओं यानी कि सहायता केंद्र हेल्प सेंटर के माध्यम से किया जाएगा। तो स्टूडेंट्स एक एक लाइन जो है यहाँ पे बहुत सारे बच्चों के साथ प्रॉब्लम क्रिएट कर देगी। जैसा कि आप जब एडमिट कार्ड अपना डाउनलोड कर रहे थे तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स आपको फेस करनी पड़ रही थी अपना यहाँ पे एडमिट कार्ड डाउनलोड करने में। जिन बच्चों का आधार में कोई भी मिस्टेक था, कोई गलती थी, डेट ऑफ बर्थ गलत था, जो है उनका नाम में कोई मिस्टेक था या कोई भी इस प्रकार की गलती थी, उसमें यहाँ पे आप अपने आधार के साथ अपना यहाँ पे एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं कर पा रहे थे। लेकिन जो यहाँ पे एक स्टेप है Aadhar Authentication का, ये आप जो है अगर नहीं पास कर पाओगे तो हो सकता है कि आपका एडमिशन वहीं कैंसिल कर दिया जाए, क्योंकि ये एक Document Verification का पार्ट है। तो इसलिए आप लोगों को ये ध्यान रखना है कि आपके आधार कार्ड में कोई मिस्टेक ना हो, है ना। तो आधार कार्ड में आपको एकदम कोई भी मिस्टेक अगर आपको दिखता है तो आप जा करके तुरंत उसको करेक्ट करवा लीजिए कि वन वीक में आपका वो सही हो सकता है अगर आपका कोई भी गलती, कोई भी मिस्टेक है तो। और एक बार अगर आप डीवी से रिजेक्ट हो जाएंगे तो पहले से तीसरे चरण के काउंसलिंग के लिए, पहले से तीसरे राउंड तक की काउंसलिंग के लिए आपको बाहर कर दिया जाएगा काउंसलिंग से, एंड आपको सीधे चौथे राउंड की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने का मौका दिया जाएगा, ठीक है। तो आपको ऐसी गलती नहीं करनी है जिससे आपको उसका भुगतान इस प्रकार से करना पड़े कि मुख्य राउंड की काउंसलिंग से आपको बाहर कर दिया जाए। इसके अलावा अन्य बहुत सारे जो डॉक्यूमेंट्स आपको अपनी एडमिशन के लिए लगने वाले हैं, ध्यान दीजिएगा मैं एक शब्द बोल रहा हूँ यहाँ पे, एडमिशन में लगने वाले हैं, यानी कि इनमें से कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट हैं जो कि डीवी में भी आपको देने पड़ेंगे, लेकिन आपका मुख्य जो ये आपके ओरिजिनल एंड फोटोकॉपी जो जमी जमा होंगी यहाँ पे, ठीक है, वो आपके अपने इंस्टीट्यूट यानी कि कॉलेज में जमा होगा, है ना। जो भी आपको कॉलेज अलॉट होगा, जो कि बताया जा रहा है कि अभ्यर्थी अपने अपबंधित प्रवेश आवंटन पत्र यानी प्रोविजनल एडमिशन लेटर जो कि आपकी शुल्क जमा करने के बाद यानी पूरी फीस जब आप जमा कर देते हैं तो आपको मिलता है, इसके साथ आपको अपने मूल अभिलेख यानी कि जो आपके ओरिजिनल सर्टिफिकेट्स हैं यथा अंक पत्र यानी कि आपका टेंथ ट्वेल्थ का मार्कशीट, जाति यानी कास्ट सर्टिफिकेट, आय यानी कि इनकम सर्टिफिकेट, निवास यानी कि डोमिसाइल सर्टिफिकेट, हेल्थ सर्टिफिकेट यानी कि स्वास्थ्य प्रमाण पत्र, इन सभी को लेकर के यहाँ पर आपको संबंधित संस्थान में प्रवेश प्रक्रिया को पूर्ण करने के लिए वहाँ पे रिपोर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो इन सभी डॉक्यूमेंट्स में से अगर कोई भी डॉक्यूमेंट आपका मिसिंग है तो आप इसको सही करा लेना। इसमें आपका टीसी यानी एक ट्रांसफर सर्टिफिकेट भी आएगा, ठीक है। और जो बच्चे यूपी से बाहर के हैं उनके माइग्रेशन सर्टिफिकेट यहाँ पे लगेंगे, है ना। तो माइग्रेशन सर्टिफिकेट भी आपको देना पड़ेगा, ये आपको अलग से बनवाना पड़ता है। आप अपने स्कूल कॉलेज जो भी आपका होगा वहाँ से संपर्क करके माइग्रेशन सर्टिफिकेट जो बच्चे उत्तर प्रदेश के बाहर के हैं वो जो है बनवा सकते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि डीवी एंड आपके एडमिशन में लगने वाले हैं, जिनको आपको पहले से रेडी करके रखना चाहिए और इसमें बिल्कुल भी गलती आपको नहीं करनी चाहिए। तो मैं आपको बता दूं कि अगर आप हमारे चैनल के थ्रू जुड़े रहते हैं, लगातार आप सेल्फ काउंसलिंग करना चाहते हैं चीज़ों को खुद से सीख करके, तो आप डेफिनेटली हर एक वीडियोस को फॉलो करते रहिए जिसमें सारे इंपॉर्टेंट डिटेल, सारे इंपॉर्टेंट जितनी भी जानकारी की चीज़ें हैं वो आप सभी के साथ साझा की जाती हैं। उनको आप फॉलो करके आप अपना एडमिशन प्रोसेस कंप्लीट कर सकते हैं। आपका ओ आर एनालिसिस से लेकर के choice filling, college allotment, document verification and admission तक का सारा प्रोसेस आपको इस चैनल पर वीडियो के माध्यम से जो है समझाया जाएगा, बताया जाएगा, उसकी सारी इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। वो इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे, वो वीडियो लाइव सेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे, इसके लिए चाहिए कि आप सभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पे सिलेक्ट कर लीजिएगा ताकि कोई वीडियो और यहाँ पर जो लाइव सेशन है वो मिस ना हो। एंड टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा, टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि जो है सबसे पहले अपडेट आपको मिले, क्योंकि टेलीग्राम चैनल में सबसे पहले अपडेट किया जाता है। स्टूडेंट्स, मैं आपको बता दूं कि जो बच्चे यहाँ पे अगर उनको ए टू जेड सारी वीडियोस प्रोवाइड करा दी जाएं, उसके बावजूद भी अगर वो यहाँ पर अपना काउंसलिंग सेल्फ करने में असक्षम है, नहीं कर सकते, उनको नॉलेज नहीं है, वो रिस्क नहीं लेना चाहते और चाहते हैं कि हंड्रेड परसेंट उनको गवर्नमेंट कॉलेज यानी सरकारी कॉलेज मिल जाए, तो वो अपनी काउंसलिंग हमारे द्वारा करा सकते हैं। हमारे द्वारा काउंसलिंग कराने के लिए nine zero seven six nine two nine seven eight four जो व्हाट्सअप नंबर है, इस व्हाट्सअप नंबर पे आपको जब आपका रिजल्ट आ जाएगा उसके बाद अपने रैंक कार्ड के साथ आपको अपना लॉगिन डिटेल शेयर करना है। एंड जैसा कि सभी आप जो फीस है काउंसलिंग की, सभी यहाँ पर थ्री हंड्रेड रुपीज़ पे करवा रहे हैं, आपको भी यहाँ पर थ्री हंड्रेड रुपीज़ ही मात्र पे करना है। लेकिन हमारे वहाँ क्या बेनिफिट है आपको कि कॉलेज की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दी जाएगी कि कौन कौन से कॉलेज भरे जाएंगे आपके, कितने कॉलेज भरे जाएंगे, और बहुत ज़्यादा संख्या में नहीं, चार सौ, पाँच सौ, हज़ार संख्या में नहीं, कुछ लिमिटेड संख्या में आपसे आपके घर से नियरेस्ट से नियरेस्ट कॉलेजेस की लिस्ट एक प्रोवाइड कराई जाएगी जिसमें आप एडमिशन के लिए एलिजिबल हैं एंड वहाँ पर आपकी काउंसलिंग कराई जाएगी और आपको hundred percent government college allot करा करके दिया जाएगा, है ना, जिसकी फीस मात्र थ्री हंड्रेड रुपीज़ है। आपको इसी व्हाट्सअप पे जो क्यू आर कोड लगा होगा डीपी पे, उसको स्कैन करके ये फीस भी पे करनी होगी। अपने rank card and login details के साथ आपको उसका स्क्रीनशॉट यानी जो फी पेमेंट है उसका स्क्रीनशॉट भेजना होगा और आपकी कंप्लीट काउंसलिंग जो है हमारे द्वारा कर दी जाएगी, ठीक है। तो ये पूरी जो है इंफॉर्मेशन जो है काउंसलिंग से रिलेटेड, मैं दोबारा से ये बात कह रहा हूँ कि जो भी बच्चे यहाँ पर सेल्फ काउंसलिंग करना चाहते हैं वो चैनल से जुड़े रहें, ए टू जेड सारी वीडियोस मिलेंगे आपको, आप सेल्फ काउंसलिंग कर सकते हैं, ठीक है, और कंप्लीट अपने एडमिशन प्रोसेस को कंप्लीट कर सकते हैं और लगातार वीडियोस इस पर आपको मिलते रहेंगे। इसके लिए सिर्फ आपको चैनल को सब्सक्राइब करके रखा रखना है एंड नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पे यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है, आपको सारी वीडियोस इन्फॉर्मेशन मिलेंगी। जो बच्चे हमसे काउंसलिंग कराना चाहते हैं वो इन व्हाट्सअप नंबर का यूज करेंगे और जो भी यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं उनको फॉलो करेंगे। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। I hope जितने भी आपके यहाँ पे डाउट्स होंगे आपने यहाँ पर आंसर की को लेकर के, आपके रिजल्ट को लेकर के, है ना। रिजल्ट मैं बता दूं आपके आंसर की जो है यहाँ पर सात से आठ अगस्त को आ जाएंगे एंड आपका उसके बाद जो आपका रिजल्ट है वो दो से तीन दिनों के बाद आपका जो कि क्वेश्चन आंसर चैलेंज का आपको टाइम दिया जाता है, इसके बाद आपका मान के चलिए कि आपका पंद्रह अगस्त के पहले आपका रिजल्ट भी यहाँ पर डिक्लेयर हो जाएगा, है ना। तो ये आपका पूरा डेट के बारे में इंफॉर्मेशन है जो कि आपको मैंने एक ही वीडियो में सारी डिटेल दे दी। और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे किसी अन्य वीडियो लाइव सेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी स्वस्थ रहें, मस्त रहें।